So hello friends, welcome back again with a fresh new video. आज मैं आपको अपना थॉट शेयर करूंगा, अगर आप height बढ़ाने के लिए डेडलिफ्ट एंड स्क्वाट लगाते हो। देखो, मैंने आपको बताया था कि मैंने अपना height growth जर्नी में होम वर्कआउट किया था, लेकिन यार मैं बहुत ही ज़्यादा जुगाड़ू था, बहुत ज़्यादा जुगाड़ू। तो मैं घर पर स्क्वाट्स एंड डेडलिफ्ट लगाता था, स्क्वाट्स एंड डेडलिफ्ट। तो मेरे पास तो वेट नहीं था, मेरे पास तो रॉड नहीं था, लेकिन मैंने अपने घर पर जुगाड़ बैठाया था। जुगाड़ मतलब मेरे पास क्या था? मेरे पास था बम्बू का लकड़ी, मतलब बांस का लकड़ी था, एंड था मेरे पास दो टीन। तो टीन में मैं क्या करता था, उसमें पानी डालता था, या गिट्टी या बालू या ईंटा, तो इनको मैं एज अ वेट सिलेक्ट करता था एंड उसमें मैं कितना वेट डालता था जितना मैं प्रॉपर टेक्निक से लिफ्ट कर सकूं। सबसे पहले मैंने अपना फॉर्म को सही किया था लाइट वेट के साथ। लाइट वेट के साथ मैंने अपना फॉर्म मतलब टेक्निक को सही किया। उसके बाद मैंने आस्ते आस्ते वेट डालना स्टार्ट किया। जैसे जैसे मेरा स्ट्रेंथ बढ़ रहा था उस हिसाब से मैं वेट डाल रहा था। मैं मैंने ऐसे कभी भी नहीं किया कि एट अ टाइम मैंने बहुत ज़्यादा वेट डाल दिया है एंड उसको लिफ्ट करने का ट्राई कर रहा हूं। अगर मैं ऐसा करता तो मुझे इंजरी हो जाता, मेरा ग्रोथ प्लेट्स इंजर्ड हो सकता था एंड मेरा height रुक सकता था। बहुत लोग आपको कहते होंगे कि जिम मत जाओ, वजन मत उठाओ। देखो, हमारा ये टेंडेंसी है कि जाके पावर प्रदर्शन करना है, ईगो अंदर में बहुत ज़्यादा रहता है, यार वो इतना वेट उठा रहा है, ये नहीं सोचते कि वो कितना दिन से जिम कर रहा है, उसका स्ट्रेंथ इतना होगा। हम खुद को उनके साथ कंपेयर करते हैं एंड ज़्यादा वेट उठाने के चक्कर में खुद को इंजर्ड कर सकते हैं। इसीलिए आपके पेरेंट्स आपको अलाउ नहीं करते हैं कि जिम जाओ। देखो, exercise करना कभी भी बुरी बात नहीं होता है। जिम मतलब कि आप exercise कर रहे हैं एंड जब भी आप exercise करते हैं आपका बॉडी स्ट्रांग होता है, आप फिट होते हो, आप हेल्दी होते हो, आप ज़्यादा ग्रो करते हो, ठीक है। तो जिम मतलब क्या, जाकर आप exercise करते हो, व्यायाम खाना होता है। एंड जिम जाकर आप वैरायटीज ऑफ exercise कर सकते हैं, वेट ट्रेनिंग कर सकते हैं, स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, हैंगिंग कर सकते हैं, हर चीज़ आप वहां पे जाकर कर सकते हैं। जिम का अगर आप सही से यूटिलाइज करो तो आप बहुत कुछ कर सकते हो। एंड आज मैं आपको अपना ओपिनियन बताऊंगा कि आप डेडलिफ्ट एंड स्क्वाट अगर करेंगे तो आपका height के साथ क्या होगा, क्या इफेक्ट दिखेगा, अच्छा इफेक्ट दिखेगा या खराब इफेक्ट दिखेगा।
मैंने भी SQUAT And DEADLIFT लगाया था अपना HEIGHT GROWTH ट्रांसफॉर्मेशन में। एंड जो लोग इस वीडियो को न्यू देख रहे हैं उनको कहना चाहता हूं कि मैंने खुद अपना HEIGHT GROWTH किया था 18 साल के बाद, वो भी 10 इंचेस। एंड ये चैनल स्पेशली HEIGHT GROWTH के लिए है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड साथ ही साथ मैं height बढ़ाने के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूं, तो जिनको भी ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है height बढ़ाने के लिए, एंड ट्रेनिंग का फीस बहुत ही कम है, ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है व्हाट्सएप चैट फैसिलिटी से। एंड आपको आपका बॉडी टाइप के हिसाब से वर्कआउट प्लान दिया जाएगा, डाइट प्लान दिया जाएगा, एंड, एंड आप इजीली अपना ग्रोथ कर सकते हो बिकॉज आप सही गाइडेंस पर रहेंगे। वरना क्या होता है, अगर आप गलत सलत करेंगे तो आपको रिजल्ट्स नहीं दिखेगा, टाइम ऐसे ही पार हो जाएगा। तो अगर ट्रेनिंग लेना है तो मेल आईडी पे जरूर कांटेक्ट करो। बहुत लोगों को ये लगता है कि अगर मैं वेट उठाऊंगा तो मेरा हड्डी दब जाएगा, या अगर स्ट्रेचिंग करूंगा तो मेरा हड्डी खुल जाएगा एंड मेरा ग्रोथ होगा। आपका ग्रोथ इस हिसाब से नहीं होता है। हड्डियों का ग्रोथ होता है, उसका लंबाई बढ़ता है, ठीक है। खींचने से कभी आपका हड्डी का ग्रोथ नहीं हो जाएगा। जैसे कि आप स्ट्रेचिंग करने में या हैंगिंग करने में, इन चीज़ों में अपना टाइम को वेस्ट करते हैं। देखो स्ट्रेचिंग करना सही है, उससे आपका फ्लेक्सिबिलिटी अच्छा होता है, लेकिन HEIGHT GROWTH के लिए स्ट्रेचिंग नहीं होता है। हर एक एक्सरसाइज का एक पर्टिकुलर फंक्शन होता है। जैसे कि आप स्ट्रेचिंग करते हो तो उससे आपका फ्लेक्सिबिलिटी अच्छा होता है, ठीक है। जब आप मेडिटेशन करते हो तो उससे क्या होता है, आपका ब्रेन अच्छा रहता है, आपका लंग्स अच्छा रहता है, आपका हार्ट अच्छा रहता है। उसी तरीके से जब आप वेट ट्रेनिंग करते हो, आप डेडलिफ्ट लगाते हो, आप स्क्वाट लगाते हो, तो उससे क्या होता है, आपका मसल मास बढ़ता है, आपका बॉडी स्ट्रांग होता है। एंड जब किसी का बॉडी स्ट्रांग होगा तो बॉडी ज़्यादा ग्रो करेगा। अगर आपका बॉडी वीक है तो आप उतना ज़्यादा ग्रो नहीं करेंगे। एक वीक चीज़ तो ज़्यादा ग्रो नहीं करेगा, स्ट्रांग चीज़ ज़्यादा ग्रो करेगा। फिर आपका हड्डी मजबूत होगा, बोन डेंसिटी बढ़ता है। जब आपको HEIGHT GROWTH करना है तो अगर आपका हड्डी मजबूत नहीं है, बोन डेंसिटी अच्छा नहीं है, तो आपका बोन्स का ग्रोथ कैसे होगा। फिर जब आप डेडलिफ्ट लगाएंगे, स्क्वाट लगाएंगे तो क्या होगा, आपका बॉडी ज़्यादा एच बनाएगा। जितना ज़्यादा आपका बॉडी में मसल मास रहेगा, आपका बॉडी उतना ज़्यादा एच प्रोड्यूस करेगा, आपको ग्रोथ में बहुत ज़्यादा फायदा होगा। एंड जो लोग जिम जाते हैं, ज़्यादा स्क्वाट लगाते हैं, डेडलिफ्ट लगाते हैं, वो ऑटोमेटिकली डाइट पे ज़्यादा फोकस करते हैं। डाइट में प्रोटीन रिच फूड्स ज़्यादा खाते हैं एंड हमेशा ये कैलकुलेट करते रहते हैं कि मैं क्या खा रहा हूँ, कितना बॉडी के अंदर गया है, मुझे कितना कैलोरीज बर्न करना है, क्या करना है, हमेशा वो ये सोचते रहते हैं। तो आप एक फिटनेस लाइफस्टाइल की तरफ जा रहे हो जो आपको हमेशा ग्रोथ के लिए प्रमोट करेगा। सो, मुझे अब ये लगता है कि आप ये चीज़ समझ गए होंगे कि स्ट्रेचिंग करने से, हैंगिंग करने से, इससे आपका height बढ़ नहीं जाता है। एंड आपको ये भी चीज़ समझ में आ गया होगा कि वेट उठाने से आपका height दब नहीं जाता है। आपका height तभी बढ़ेगा जब आपका बॉडी स्ट्रांग है, आपका बॉडी में किसी चीज़ का कमी नहीं है, आपका इम्यूनिटी अच्छा है, आपका बॉडी का जो ऑर्गन्स है ये हेल्दी है एंड आप अच्छा डाइट ले रहे हो, आपका रिकवरी अच्छा है, तब जाके आपका height बढ़ेगा। वजन उठाने से आपका height कभी भी रुक नहीं जाता है। अब डेडलिफ्ट एंड स्क्वाट ये इतना फायदेमंद क्यों है? अगर आप अपना height को बढ़ाना चाहते हो, सबसे पहले कितना वजन डालना है उतना ही वजन डालो जिसमें आप 8 से 12 रेप्स कर पाओ। अगर 12 से ज़्यादा रेप्स लगा पा रहे हो मतलब वेट तुम्हारे लिए थोड़ा हल्का है। हल्का सा वेट को बढ़ा दो, फिर देखना तुम 9 से 10 रेप्स कर पाओगे एंड ये वेट तुम्हारे लिए परफेक्ट है। एंड अगर तुम 8 से कम रेप्स लगा पा रहे हो मतलब ये वेट तुम्हारे लिए भारी है एंड तुम्हारा फॉर्म खराब होने का चांसेस ज़्यादा है, जिससे तुम्हें इंजरी हो सकता है। तो मैं हमेशा तुमको वही बोलूँगा कि हमेशा वही वेट सिलेक्ट करो जिसमें तुम 9 से 10 रेप्स जा पा रहे हो। एंड अगर 12 से ज़्यादा रेप्स जा रहा है एंड तुमको क्या करना है, थोड़ा सा वेट को बढ़ाना है एंड हमेशा तुमको इस चीज़ का ट्राई करना है कि मुझे प्रोग्रेस करना है। आज अगर तुम 10 रेप्स लगा रहे हो तो नेक्स्ट टाइम ट्राई करना कि 11 आए। अगर 11 नहीं आ रहा है फिर डाइट को थोड़ा इंप्रूव करने का जरूरत है। एंड तुमको हमेशा प्रोग्रेस मतलब पिछले बार जो तुमने किया उसको बीट करना है। अगर ये नहीं करोगे तुम्हारा प्रोग्रेस कभी भी नहीं होगा, तुम्हारा मसल मास कभी नहीं बढ़ेगा एंड तुम्हारा बॉडी ज़्यादा एजेस पे फोकस नहीं करेगा। जितना एजेस बन रहा है यार उतना ही बनते रहेगा। SQUAT And DEADLIFT दोनों एक ऐसा मूवमेंट है जो तुम्हारा पूरा बॉडी का मसल्स को इंगेज करता है, तुम अपना पूरा जान लगाते हो एंड ये दोनों मूवमेंट ऐसा है ना जो तुम्हारा यार बोन डेंसिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ाता है। ऐसा कभी भी मत सोचना कि यार मैं वजन उठा रहा हूं, मेरा हड्डी दब जा रहा है, मेरा height growth नहीं होगा। अगर तुम SQUAT And DEADLIFT लगाते हो तो बॉडी यार 110% ज़्यादा एजेज बनाएगा। बस एक चीज़ का ध्यान रखना, डाइट। अगर SQUAT And DEADLIFT लगा रहे हो एंड तुम्हारा डाइट उतना अच्छा है नहीं तो बॉडी रिकवर नहीं करेगा, उल्टा तुम्हारा एजेज और ज़्यादा डाउन हो जाएगा। ठीक है, तो हमेशा डाइट का ख्याल रखना, high protein diet and caloric surplus diet. अगर तुम मोटे हो तो फिर हल्का सा कैलोरिक डेफिसिट, एंड अगर तुम्हारा स्ट्रक्चर पतला दुबला है तो क्या करना, स्लाइट कैलोरिक सरप्लस डाइट तुम्हारा काम कर देगा एंड तुम्हारा बॉडी ज़्यादा एडजस्ट बनाएगा। स्लीप पे फोकस करना एंड जब भी SQUAT DEADLIFT लगा रहे हो हमेशा फॉर्म का ख्याल रखना। अगर फॉर्म खराब हो जाएगा फिर पूरा काम ही गड़बड़ हो जाएगा। कितना सेट्स करना है, अगर बस तुम SQUAT And DEADLIFT practice कर रहे हो तो मैं कहूंगा कि स्क्वाट का सात सेट एंड डेडलिफ्ट का सात सेट, ठीक है, सेवन सेट्स ईच। एंड अगर तुम वैरायटीज ऑफ exercise कर रहे हो, एंड वही मैं रिकमेंड करता हूं, बस स्क्वाट डेडलिफ्ट नहीं, हर तरीके का exercise करो। एंड SQUAT And DEADLIFT भी तुम्हारा रूटीन का पार्ट होना चाहिए। जब तुम वैरायटीज ऑफ exercise करोगे तो तुम्हारा बॉडी उस टाइम प्रोग्रेस पे ज़्यादा ध्यान देगा, तुम्हारा बॉडी अच्छा ग्रोथ करेगा, ज़्यादा अच्छा ग्रोथ दिखेगा। And my thought is always positive towards SQUAT And DEADLIFT. And ये सबसे ज़्यादा मज़ेदार exercise है। स्क्वाट को कहते हैं king of all exercises and deadlift को कहते हैं क्वीन ऑफ ऑल एक्सरसाइजेस। अगर इन दोनों को तुम प्रैक्टिस कर रहे हो तो तुम्हारा ग्रोथ पक्का है, पक्का। एंड अगर डाइट अच्छा नहीं है तो फिर ग्रोथ होगा ही नहीं, ठीक है। तो ये भी मैं बता रहा हूँ, अगर डाइट हंड्रेड परसेंट नहीं है फिर ग्रोथ होगा ही नहीं। सो फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो अच्छा लगा हो एंड ऐसा अगर और वीडियोस चाहिए तो कमेंट जरूर करना। मैं तुम्हारे लिए डिटेल्ड और अच्छा अच्छा वीडियोस लेकर आऊँगा, तो उसके लिए अपडेटेड रहना। बस ये आज का डेमो था, ठीक है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace bye, take care, love you all.